POCO ने इंडिया पर लांच कर दिया एक सीरिश का और एक नया फोन को जिसका नाम रखा है POCO X5 PRO बेस्बरेंड को आप परिचिस कर पाओंगे 23,000 रूपिस पे करके और प्राइस के साफ से जुपोने कमाल की स्पेसिपी किसान के साथ आ रहा है जैसे कि इसमें रहने वाला है Qualcomm Snapdragon की तरफ से 770 ADG चिपसेट जिसमें आप 5G मॉबाइल जैसा गेम को 60 एपिस में खिल साकते हो 108MP का कैमेरा है 5000Hz की बैटरी है और इंबोक्स 67W की एडप्टर के साथ आता है लेकिन यह फोन की प्राइस और स्पेसिपी किसान के तरफ देखा जाए लगबख सेम स्पेसिपी किसान के साथ आता है Redmi Note 12 Pro इसलिए बहुत सारे दोस्त कन्फ्यूज है यह दोनों फोन लेकर आज इस वीडियो प्यों आपको बहुत आसन तरीके से समझाने के लिए कोशिस करेंगा कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट हुने वाला है और कौन सा फोन को आपको पर्चिस करना चाहिए चलिए दोस्तों यह जो कंपरिजम शुरूबात करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से अब भी शुरूबात कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके डिस्प्ले के तरब देखा चाहिए दोनों फोन की साइज में यह पर अंतर नहीं रहने वाला है दोनों फोन आता है 6.67 इंच FHD Plus AMOLED पलन के साथ और दोनों फोन में 120Hz का रिफ्रेस्टर रहने वाला है दोनों फोन में Widevine L1, SDR10 Plus साथिफिकेस रान और Dolby VSON का साथ सापोर देखने को मिल जाएगा यूँकि दोस्तों अगर आप Movie या वीडियो जादा देखते हो तो आप डिस्प्ले के मामले में इस दोनों फोन से कोई भी एक फोन को चुछ कर सकते हो लेकिन अगर आप गेम खेलते हो तो आपको एक ही फोन को चुछ करना होगा वह है Poco X5 Pro क्योंकि यह जो फून आता है Qualcomm Snapdragon की तरफ से 778 G जी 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 के साथ जोकि गॉक्टा को चिफसेट है 6 नानो मीटर फर बना हुआ है और इसका जी क्लॉक्स पी रान करता है 2.4 GHz में इसमें आप अपजी मॉवाइल है प्रिफर जैसा गेम को 60 एपीस में अराम से ख लेकिन गेमिंग के लिए पोको को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमेच किया है उसमें गेमिंग का पाफवेंस बहुत स्मूथ देखने को मिल जाएगा यूंकि अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करते हो तो आपको जाना चाहिए पोको X5 Pro के तरह आप ऐस सकते हो और रेडमी का फोन आता है पीछे की तरह त्रिप्ल कैमेरा से अपके साथ प्राइमरी जो सेंसर इसके बैक कैमेरा से भी आप फोर्के में वीडियो को रेकोड कर सकते हो दोनों का जो सेल्फी कैमेरा रहने वाला है 16 मेगापिक्सल देखो यह मेगापिक्सल में से डिफरेंस देखने को मिल चाएगा ऐसे भी रेडमी या पोको में जो कालर कॉंटर शारता है और लगबख सेम ही आता है कैमेरा के मामले में आपको पोको के तरफ जाना चाहिए इसका पाफन थोड़ी सी बेटर रहने वाला है रेडमी नोट्विल प्रो से ऐसी दोस्तों डिजाइन की तरफ यहां पर इतना जबा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेका दोनों फोन लगबख सेम डिजाइन के साथ आ रहा है सिर्फ पोको की पीछी की तरफ पोको का ब्रैंडिंग है जैसे कि दोस्तों आप यह पर देख सकते हो डेडमी नोट्विल प्रो का सेम डिजाइन के साथ पोको भी आता है इसका जो फेम है जो फ्लैट इजिस के साथ आता है पीछे की तरफ दोनों का डिजाइन काफी खुफसूरत रहने वाला है इंग तोस्तों डिजाइन नहीं तो इक में तो इन अप फोन को चूच कर सकते हो ऐसे भी दोनों फोन की स्टोरेस के तरब देखा जाए, दोनों फोन का बेस्ट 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 होता है, 6GB 120 एडिजी ओला फिरेंट से LPDDR 4X कर रहा है, अब इसलिए दोनों फोन में वर्चल राम का फिचरस है, और दोनों फोन में EOFS 2.2 का स्टोरेस टाइब है, द दोनों फोन में अब SD-Card को यूच नहीं कर सकते हूं, और दोनों फोन में 3.5mm audio check है, USB speaker के तरब देखा जाए, दोनों फोन आता है dual studio speaker के साथ, लेकिन बैटरी के तरब देखा जाए, यहां पर डिफारेंस नहीं रहने वाला है, दोनों फोन आता है 5000 mAh बैटरी के साथ, और 1000 गुपेज पे, अब बताता हूं कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है, और कौन सा फोन को आपको फिर्स करना चाहिए, दोनों फोन की प्राइस में देखा जाए, थोड़ी सी डिफारेंस रहने वाला है, लेकिन स्पेसिपी के सान के तरब देखा जाए, यहां पर इतना ज़्यादा डिफारेंस नहीं है, फिर भी मैं कहने वाला हूं, आप Poco X5 Pro को फिर्स कर लीजी जो फोने, प्राइस के सबसे बहुत ही अच्छा सा स्पेसिपी के सान के साथ आ रहा है, इसका डिस्प्ले है, इसका कैमेरा क्वालिटी स्लाइडली रेड्मी से बेट उमीद है, आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, तो एक लाइक कर सकते हैं, चैनल को के लिजी सब्सक्राइब, अगर आप ज़्यादा कन्फ्यूस हो, Poco X5 Pro, Realme 10 Pro Plus लेकर तो अब इस वीडियो को जोरू देख सकते हो, आपका कन क्लियर हो जाएगा,